Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। Good morning to all of you. मैंने कर दी है अपने वीडियो की शुरुआत एक नए दिन के साथ और उम्मीद करूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आए। मॉर्निंग का टाइम है और मैं यहाँ पर लगाऊँगी सबसे पहले मशीन, क्योंकि कल ना मैंने कपड़े नहीं धुले थे तो आज मैं सबसे पहले मशीन लगाऊँगी, क्योंकि सुबह में ना लाइट आती है और फिर आती रहती है। वैसे तो ना एक बार सुबह में जाती भी है पर थोड़ी बहुत देर के लिए फिर आ जाती है। तो मैंने सोचा कि ना पहले मशीन लगा देते हैं, जब तक लाइट जाने का टाइम आएगा ना तब तक तो मेरे कपड़े धुल जाएँगे, क्योंकि इतनी सुबह में ही मैं कपड़े आज लगा रही हूँ। मेरा यही रूटीन रहता है कि अगर मैं एक दिन कपड़े नहीं धुलती हूँ तो मैं दूसरे दिन ना सुबह में जल्दी लगाती हूँ और धुलती मैं तब नहीं हूँ एक दिन जब कपड़े बहुत कम होते हैं, इसलिए नहीं धुलती हूँ। बाकी तो कपड़े डेली ही धुलते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर पहले इसमें पानी डाला है क्योंकि समर चल रही थी, तो मैंने सोचा टंकी को क्या ही खोलना, ऐसे ही मैं बाल्टी से पानी डाल देती हूँ। उससे क्या होता है, जल्दी काम हो जाता है। अगर हम टंकी से डालते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगता है, तो मैंने सोचा कि बाल्टी से ही डाल लेते हैं। और अभी यहाँ पर मैंने ना इसमें सरफ भी डाल दिया था, पानी भी डाल दिया था और मशीन को चला भी दिया था। और साथ के साथ ना मैं भी हाथ से कपड़े धुल रही हूँ, क्योंकि ये मेरा सूट है, कुर्ती जो है इसमें कढ़ाई है और कढ़ाई वाले सूट जो होते हैं ना वो आपस में अगर कपड़ों में इलझ जाते हैं तो उनकी जो कढ़ाई होती है वो खिंच जाती है और सूट का पूरा लुक ख़राब हो जाता है। तो मैंने सोचा कि चलो इसको मैं ना हाथ से निकाल लेती हूँ, क्योंकि गले पर काफ़ी कढ़ाई है और ये ठीक रहता है। अगर हमारा सूट सिंपल है, उस पर कोई कढ़ाई नहीं है, तब तो चल जाता है कि डाल दो। अगर कढ़ाई है तो फिर हमें ना हाथ से ही उसको ज़रूर से धुलना चाहिए, जिससे कि उसकी कढ़ाई वगैरह अच्छे से बनी रहे और सूट का लुक ख़राब ना हो। तो मैंने उसको कुर्ती को ना अच्छे से मीड़ लिया है और धुल करके उसको सुखा भी दिया है। जो कुर्ती थी ना, मैंने सोचा उसको ना सुखा देते हैं बाहर, क्योंकि फिर क्या है कि ऐसे ही रखे रहने दूँगी तो भी मैंने कहा फिर क्या ही छोड़ना है एक एक कुर्ती का। तो मैंने उसको धुल करके सुखा दिया। और अभी यहाँ पर जो ताज़ा पानी चल रहा है ना, उससे मैं इसको, ये रही अभी कुर्ती, हाँ मैं निकाल रही हूँ पानी से, तो इसको मैं धुल करके सुखाऊंगी। और मैंने सोचा ये पानी भी यूज हो जाएगा और ये कल का पानी है तो इसको डालने से अच्छा है कि किसी ना किसी में यूज कर लें। तो मैंने इसमें अपने सूट को ही धुल लिया है। अभी इसको धुल लिया है, धुलने के बाद बाल्टी को भी अच्छे से धुल लिया है और अभी मैं इसमें पानी भर के रखूँगी। और ये बाल्टी में पानी जो मैं भर के रखती हूँ ये इसीलिए रखती हूँ जिससे कि ना पानी जो है कम ना पड़े, कभी लाइट ना आए, किसी कोई प्रॉब्लम हो तो उसके लिए मैं इसको भर के रख लेती हूँ।
अभी यहाँ पर मैं बाल्टी में पानी भर लूँगी, इसको अच्छे से ढक दूँगी और उसके बाद फिर मैं करूँगी बाकी का जो भी काम है मेरा घर का, मैं उसको करूँगी। तो अभी मुझे प्यास लग आई थी काम करते हुए और मैंने थोड़ा सा पानी भी पी लिया है। पानी पीने के बाद फिर मैंने इसमें डाल दिया है जो पानी था ना उसमें एक बाल्टी खाली रह गई थी, उसमें भी मैंने पानी को डाल दिया है। तो अभी यहाँ पर घर मेरा कुछ इस तरह से है क्योंकि सुबह में मैंने सबसे पहले वो ही काम किया है। पहले, सबसे पहले गुड़िया रानी का लंच, आज गुड़िया रानी स्कूल नहीं गई है हाँ सॉरी। तो सबसे पहले लंच का काम रहता है, लेकिन आज लंच का नहीं था, चाय वगैरह बनाई थी। उसके बाद देखिए पेड़ पौधे किस तरह से हमारे हो रखे हैं और ये पौधे से ना नई नई पत्तियाँ निकल रही हैं, आप देख सकते हो। मैं उसको दिखा रही थी, मैंने कहा चलो आपको साथ शेयर करते हैं। और किचन कुछ ऐसी है, अभी चाय वगैरह तो हो गई है हमारी और अनुष्का के पापा जी अपने काम पर चले गए हैं और घर कुछ इस तरह से फैला हुआ है, अभी आप देख सकते हो। तो अभी मुझे ये भी सही करना है। और अभी मैं चल दी हूँ नीचे की तरफ क्योंकि हमारी ना टंकी खाली है, पता नहीं वो कैसे है कैसे नहीं है। बंदर कभी कभी क्या करते हैं, उसको बंद कर देते हैं, उसको ना घुमा देते हैं जिस जहाँ से पानी आता है। तो मैं मैंने ना समर चलाई थी दोबारा से, क्योंकि अभी लाइट फिर दोबारा से आ गई है, बीच में एक बार चली गई थी और बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी, टंकी से पानी आना बंद हो गया था और बड़ी दिक्कत हो गई थी। और पानी देखिए हमें ऐसे पता चलता है कि हमारी टंकी भर गई है, ऊपर से पानी आ रहा है, मुझे पता चल गया है। और अभी मैं जा रही हूँ नीचे टंकी को, उसको समर को बंद करने के लिए <clears throat> क्योंकि पानी ऊपर से आ रहा है और ज़्यादा पानी भी ना वो नहीं करना चाहिए बेकार। इधर गाय बंधी हुई है, पशु बंधे हुए हैं, मैंने सोचा कि चलो एक बार आपको भी दिखा देते हैं। और ये है हमारा घेर, ट्रैक्टर वगैरह खड़े हुए हैं। और देखिए मौसम कुछ इस तरह का हो रखा है। सच बताऊँ ना, मौसम बहुत प्यारा हो रहा है। अब की बार ना लग रहा है कि हाँ सावन है, सच बताऊँ लग रहा है नहीं, जब धूप निकलती है ना बिल्कुल सावन जैसा लगता ही नहीं है। सावन में तो इस तरह से ही मौसम रहे, बरसात होती रहे, बादल छाए रहे, ठंडी ठंडी हवा चलती रहे, इस तरह से ही सावन सावन जैसा लगता है। और जैसे ही अब की बार धूप निकलेगी ना सावन के बाद, फिर तो कपड़े वगैरह सुखाने पड़ेंगे जो भी हैं, क्योंकि उसके बाद धीरे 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 फिर वही होगा कि मौसम चेंज होता चला जाएगा। तो जैसे ही जन्माष्टमी वगैरह ये त्यौहार जाते हैं, फिर ना साफ़ सफाई घर की शुरू हो जाती है, दीपावली की तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं। अभी यहाँ पर मैंने ना इसको भी साफ़ कर लिया है, जो किचन है हमारी, इसको भी साफ़ करने लग गई हूँ। और सच बताऊँ ना, जब ये त्योहारों का सीज़न आता है, जैसे ही तीज आती है ना, तीज आने के तुरंत बाद से ना त्यौहार शुरू हो जाते हैं। और अभी तीज तो हो गई हैं, अब रक्षाबंधन आएँगे, उसके बाद फिर जन्माष्टमी, फिर उसके बाद तो नवरात्रि वगैरह आएँगी, वो आते हैं, कनागत आते हैं, नवरात्रि आती हैं।
और उसके बाद दशहरा मतलब धीरे धीरे करके। और ये जो मौसम होता है, ये जो टाइम होता है ना, ये सच बताऊँ इसमें एक अलग सी ही खुशी, मन बहुत लगता है, बहुत ज़्यादा। तो अच्छा लगता है है ना, मौसम भी अच्छा हो जाता है, त्योहारों का सीज़न आ जाता है। अभी यहाँ पर मैं करने लगी हूँ इसकी साफ़ सफाई, जो हमारा गैस का चूल्हा है इसकी मैं साफ़ सफाई अच्छे से करने लगी हूँ, जिससे कि यहाँ पर कोई भी कचरा वगैरह ना रहे, क्योंकि ना ये भी हमारा डेली का रूटीन होता ही होता है साफ़ सफाई का, तो मैं वो ही कर रही हूँ अभी यहाँ पर। तो अभी इसको ख़त्म करूँगी इस वाले काम को, और फिर बाकी के जो काम हैं धीरे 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 एक एक करके सभी काम मुझे ख़त्म करने होंगे। और अब तो ना जब हम डेली डेली किसी भी काम को करते हैं ना तो उसकी आदत भी हमको बन जाती है, वो नहीं लगता है। वैसे भी काम इतना ज़्यादा तो है नहीं, पर घर के काम ना कभी ख़त्म भी नहीं होते हैं। सच बताऊँ, कुछ ना कुछ काम चलते ही रहते हैं। और जब भी मैं एडिटिंग करने बैठूँ, मेरे साथ ये प्रॉब्लम है कि मुझे नींद पे नींद, नींद पे नींद आती ही रहती है। पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, चाहे मैं किसी भी टाइम कर लूँ। अब मैं ये वीडियो सुबह के टाइम एडिट कर रही हूँ, कल मैंने बनाई थी, मैंने कहा अब ये चली जाएगी, लेकिन अब भी मुझे नींद आ रही है, जबकि रात को अभी टाइम नहीं हुआ है ज़्यादा, सो करके ही उठे से उठे थे, लेकिन फिर भी ऐसा हो रहा है। अभी यहाँ पर किचन की साफ़ सफाई करने के बाद फिर मैं यहाँ पर दूध को छान लूँगी। और हमारे यहाँ पर ना मोर आप देख सकते हो कितने ज़्यादा बोलते हैं, बहुत ज़्यादा। वो तो मैं ना रूम के अंदर हूँ, अगर मैं बाहर चली जाऊँ ना तो और भी तेज़ तेज़ आवाज़ आएगी। वैसे तो ये काफ़ी तेज़ ही बोलते हैं, जब बोलते हैं तो आवाज़ तो आ ही जाती है, लेकिन अगर मैं बाहर की साइड जाऊँ तो और भी ज़्यादा आवाज़ आए। बहुत मोर बोलते हैं, बहुत मोर घर भी आते हैं। हमारे गांव में आज भी ऐसा नहीं है कि मोर ना हमारे घर आए, लेकिन मतलब हमारे ही नहीं किसी के भी नहीं आते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने देखा है कि मोर ना घर पर भी आते हैं और खूब अच्छे से बैठे रहते हैं, ऐसा नहीं, लेकिन ज़्यादा पास जाते हैं तो फिर वो चले भी जाते हैं, ज़्यादा पास तो नहीं आने देते हैं, पर बैठे रहते हैं। तो अभी यहाँ पर <clears throat> मैं लगाने लगी हूँ झाड़ू, डस्टिंग वगैरह कर दी है। स्टैंड से ना कपड़े भी उतार दिए थे, कपड़े सूख गए थे तो मैंने कहा फिर क्यों इस पर रहने देना, फिर उतारते हैं। अभी आज के कपड़े धुल रहे हैं वो मैं सुखा दूँगी, यहाँ पर तो भी नहीं सुखाऊंगी, मुझे जब तक लगेगा ना कि हल्की फुल्की सी धूप आ रही है या फिर हवा चल रही है, बरसात है नहीं, तब तो मैं वहाँ पर सुखा करके रखूँगी। और जैसे ही ज़रा सी भी बरसात शुरू हुई तो फिर वहाँ से कपड़े हटाने पड़ेंगे। और क्या हुआ था कि दोपहर के टाइम ना जैसे ही कपड़े मैंने धुल करके सुखाए थे, वैसे तो एक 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 से डेढ़ घंटे कपड़े सूख भी लिए थे वहाँ पर, लेकिन उसके बाद जो बरसात आई थी ना, इतनी तेज़ वाली आई।
तो बहुत तेज़ वाली बरसात आई और एक घंटे तक लगातार बहुत तेज़ बरसात होती रही। तो फिर मैंने ना वहाँ से कपड़े उठा दिए थे। वैसे तो मैं नहा करके आई थी, उसके बाद ही शुरू हुई थी। अगर मैं वॉशरूम के अंदर होती ना, फिर पता भी नहीं चलता है और कपड़े भीग जाते। वो तो अच्छा था कि मैं नहा करके बाहर आ चुकी थी और बरसात उसके बाद से शुरू हुई थी। मैंने फटाफट फटाफट से सारे ही कपड़ों को ना निकाल लिया था, सभी कपड़ों को उतार लिया था वहाँ से और फिर मैंने यहाँ पर सुखा दिया था। अभी तो मैं झाड़ू लगा रही हूँ और हमारी गुड़िया रानी ना सोई हुई है, देखिए। होता है बच्चे को जब हम, जब छुट्टी है तो चलो सो लेते हैं और मैं भी ऐसे नहीं उठाती हूँ, मुझे क्या करवाना है ना। तो अभी यहाँ पर मैं लगाने लगी हूँ झाड़ू, इधर से डस्टिंग कर दी है, अभी उधर की साइड में मैं गई थी, उधर से भी मैंने डस्टिंग शुरू कर दी है। अभी यहाँ पर डस्टिंग करने के बाद मैं थोड़ा सा देख रही थी फूल, पत्ती, पौधे सभी को है ना, होता है ना कि जब हम किसी भी चीज़ के साथ मेहनत करते हैं तो उसको बार बार देखने का मन होता है, निहारने का मन होता है। तो मैं वो ही कर रही थी, देख रही थी और अच्छे से। अभी गुड़िया रानी सो रही है और मैं उसको सोच रही हूँ सोने देते हैं, फिर क्या करवाना है। अभी यहाँ पर मैं आ गई हूँ इधर, कपड़े ना धुल गए थे और धुलने के बाद फिर मैंने सोचा कि चलो इनको ना पानी से निकाल लेते हैं, क्योंकि मुझे रहता है अगर धुल गए हैं तो फिर फटाफट से पानी से भी निकाल लेते हैं, काम ख़त्म कर लेते हैं। तो मैंने इसलिए इनको निकाल लिया है और जो अभी उसमें सरफ वगैरह बचा हुआ है मशीन में, उसमें मुझे डालना है अनुष्का का बैग। जो स्कूल का बैग है ना वो गंदा हो रखा है और मैं उससे कई दिनों से, हफ्ते भर से बोल रही हूँ कि आप इसको ना दे दो, इसमें से अपना सामान खाली कर लो और मैं इसको धुल दूँ। वो कह रही थी अभी इतना गंदा नहीं हुआ है, आपको तो धुलने की लगी रहती है। मैंने कहा धुलने की नहीं लगी रहती है, तो अब ये बैग है, अब आप इसको गंदे को ही ले जाते रहोगे, कोई ना कोई तो देख ही लेता है। सब फिर सब बोलते हैं, बोल ही देते हैं कि इसकी मम्मी को इतना भी टाइम नहीं है बैग धुल दे। और जबकि मैं तो उससे काफ़ी दिनों से बोल रही हूँ, पर वो ही है कि वो ही बोल रही थी नहीं मम्मा ठीक है चल रहने दो। पर आज मैंने फाइनली फिर मैंने उससे नहीं बोला, मैंने उसके सारे सामान खाली किए और रख दिए और उसके बाद मैंने खुद से ही उसको खाली करके मैं ले आई। तो अभी मैंने उसको मशीन में डाल दिया है और उसके बाद फिर मैं ये वाले कपड़े ना निकाल तो पहले ही लिए थे तभी उसको डाला था, और अभी मैं इन उनको इनको ना कपड़ों को पानी से भी निकाल लेती हूँ क्योंकि सही रहता है। अब ये पूरा काम हमारा ख़त्म हो जाएगा जो भी ये कपड़ों वाला था। फिर बैग में तो इतना टाइम नहीं लगेगा, वो तो एक बैग है ऐसे ही उसको मैं निकाल लूँगी।
कपड़े भी ना अभी काफ़ी हो गए थे, जैसे एक दिन नहीं धोते हैं और फिर कुछ कपड़े एक्स्ट्रा भी हैं, टॉवल वगैरह या कुछ ना कुछ एक आधा कपड़ा ऐसा मिल ही जाता है कि जो एक्स्ट्रा हो ही जाता है, तो वो भी धुल दिया है। और अभी मैंने झाड़ू वगैरह सब कुछ लगा ली है घर की, क्योंकि घर का जो काम था ना वो लगभग पूरा ही ख़त्म हो गया है, बस एक काम बचा है, वो आप समझ गए होंगे, वो बचा है पोछे लगाने का। पोछा लगाऊंगी, बाकी का मेरा घर का जितना भी काम था ना पूरा ख़त्म मैंने कर लिया है। बड़ा अच्छा लगता है और मैं जल्दी जल्दी से लगातार काम पर लगी रही हूँ, जिसकी वजह से ना काम भी मेरा ख़त्म हो ही गया है। तो अभी इसमें थोड़ा सा मैंने नील भी घोल लिया है, क्योंकि नील मुझे लगाना पड़ेगा अनुष्का के पापा जी के सफ़ेद कपड़ों में, और उनको रहता है कि मेरे कपड़ों में ना नील अच्छे से होना चाहिए। तो अभी मैं उधर से आई, आकर के देखा कि गुड़िया रानी ही सो कर के जग गई है। तो फिर मैंने सोचा कि चलो इसकी ना तह करते हैं, जो एक आधा बिस्तर है यानी कि खेस है उसकी भी तह कर लेते हैं, उसको भी हटा लेते हैं। तो मैंने उसको हटाया, तह किया और अंदर रख दिया। और अभी मुझे उसको चाय वगैरह भी देनी है, क्योंकि सुबह में ना आलस इतना ज़्यादा आता है, चाय वगैरह पी लेते हैं तो थोड़ा सा कम हो जाता है। तो अभी मुझको चाय भी देनी है उसके लिए। और मैं उससे पूछ रही थी, मैंने कहा चाय ले आऊँ, चाय ले आऊँ, तो उसने बोला कि नहीं अभी आप रुक जाओ। और मैं उसको ना एकदम से सारी चीज़ें देती भी नहीं हूँ, क्योंकि अगर उसको एकदम से दे दो ना तो उसको प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो मैंने कहा रुक जाओ तो थोड़ी देर, अभी आप आराम से बैठ लो और उसके बाद फिर मैं चाय दूँगी। और वो ना जल्दी जल्दी से अगर अचानक से खा भी ले तो वो बहुत परेशान हो जाती है, इसलिए ना उसका थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान भी रखना पड़ता है। और अभी भी उसकी तबीयत ना बहुत ज़्यादा ख़राब हुई थी कुछ दिनों पहले ही, चार से पाँच दिन पहले बहुत ज़्यादा तबीयत उसकी ख़राब हो गई थी, तो उसका भी ना बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो अभी वैसे थोड़ी सी बड़ी भी हो गई है, लेकिन माँ बाप के लिए बच्चे कभी बड़े नहीं होते, कभी भी नहीं होते, ऐसा लगता है। अभी कल की तो बात ही है जब अनुष्का बहुत छोटी थी, ऐसा लगता है जब मैं ऊपर आई थी, ऊपर रह, रहने लगे थे हम, तब भी हमारी गुड़िया रानी इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं थी, बहुत छोटी सी थी और उसको मैं गोदी में ले जाया करती थी। लेकिन अभी ना होता है समय के साथ ना हर चीज़ बदल जाती है, लेकिन वो बचपन जो होता है ना बच्चों का, सच बताऊँ बड़ा याद आता है, बड़ा अच्छा लगता था, छोटी सी थी, है ना। अब छोटी तो वो आज भी है और हमारे लिए तो वो हमेशा छोटी ही रहेगी, क्योंकि माँ बाप के लिए तो बच्चे हमेशा छोटे ही रहते हैं। तो अभी यहाँ पर इधर की साइड मैंने पोछा लगाया, फिर मैंने उधर की साइड लगाना शुरू कर दिया है। और कीड़े ना इतने ज़्यादा आते हैं कि सुबह को मैं झाड़ू लगाती हूँ तब भी निकलते हैं, पोछा लगाती हूँ उस समय भी ना बहुत कीड़े इकट्ठे हो जाते हैं। और बड़ा उनसे ना फिर या तो मैं बीच में उन, उन्हें झाड़ू से हटाती हूँ, वैसे तो वो जाते ही नहीं हैं, फिर मुझे उस, उनको ना झाड़ू से ही हटाना पड़ता है। और बरसात में ना सबसे बड़ी दिक्कत यही रहती है कि अगर आप खाना बनाने के लिए बैठो जैसे शाम के टाइम, और लाइट तो जलती ही है जब खाना वगैरह बनाते हैं खाते हैं, तो एकदम से ना उन पर इतनी ज़्यादा कीड़े आ जाते हैं, इतने ज़्यादा कि बहुत ज़्यादा। तो बड़ा वो करना पड़ता है, बड़ा ध्यान रखना पड़ता है। अभी मैंने पूरे घर में पोछा भी लगा लिया है। अभी आप देख रहे थे कि मैं पोछा लगा रही थी, पूरे घर में पोछा लगा दिया है। घर का ना पूरा काम मेरा एकदम से बढ़िया से ख़त्म हो गया है। और पोछा लगाने के बाद सीधा मैं इधर आ गई थी, क्योंकि मैंने ना मशीन में कपड़े सुखाने के लिए डाले थे और वो सूख भी गए थे। तो मैंने सोचा कि चलो फटाफट से अभी ना इनको मतलब मशीन में सूख गए थे तो मैंने कहा यहाँ पर फैला देते हैं, तो अभी मैं उन्हीं को फैला रही हूँ। और जो कपड़े मशीन में हैं पहले मैं उनको निकाल रही हूँ, उसके बाद मैं तसल्ली में जो है मैं उसमें से सुखाना शुरू कर दूँगी। कपड़े तो मुझे सभी सुखाने हैं, ऐसा तो है नहीं कि कुछ छोड़ने हैं। और कपड़े भी इतने हैं कि पूरी रस्सियाँ ना ये भर जाएँगी, आज ना ये खाली नहीं रहेंगी, पूरी रस्सियाँ भर जाएँगी। और अच्छा भी लगता है जब इस तरह से कपड़े सूखते हैं ना, तो बहुत अच्छा सा भी लगता है। तो अभी मैं इधर की साइड में भी आ गई हूँ, इधर भी सुखा दिया है मैंने जो कपड़े थे। और अभी इनको सुखाने के बाद मैं यहाँ पर इस वीडियो का एंड भी करूँगी। मिलेंगे कल आपसे एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.